Good morning student, welcome to online study system CR International School Tihada. तो आज हम कर रहे हैं क्लास नाइन का chapter second is matter around us pure में जो हमारा टॉपिक रहेगा वो है Separation techniques. मतलब किस तरीके से जो मिक्सचर मिक्स है, दो या दो से ज़्यादा जो सब्सटेंस मिक्स होते हैं उनको हम अलग कैसे कर सकते हैं। भाई आप सभी को पता है कि मिक्स हैं दोनों और हमें एक से ही बेनिफिट निकालना है, एक का ही हमारा फ़ायदा होना है, ठीक है। जैसे चावल है, चावल में कंकड़ आ गए हैं, हमें पता है हमें चावल खाने हैं तो कंकड़ हटाने पड़ेंगे, वो मिक्सचर है दोनों, है ना, मिक्स हो गए तो मिक्सचर है, ये मिक्सचर है तो कंकड़ हटाने पड़ेंगे, मतलब आप कंकड़ को सेपरेट कर रहे हो चावलों में से। It means ये किसका एग्जाम्पल है, ये हम Separation technique है, किस तरीके से अलग किया जाए। हैंड पिकिंग से अलग कर रहे हैं तो हैंड पिकिंग का है। तो अब देखते हैं कौन कौन से ऐसे तरीके हैं जिनसे हम मिक्सचर को से अलग-अलग कंपोनेंट सेपरेट कर सकते हैं, mean separation of component of a mixture. देखो सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ सबसे सिंपल मेथड। ये मैंने अपना ब्रश ले लिया, आम, देखो हेट्रोजीनियस मिक्सचर से कर रही हूँ सबसे पहले मैं। हेट्रोजीनियस मिक्सचर पता है ना कि जिसमें क्या हो, जो घुले ना, अलग से दिखाई दे, दिखाई दे तो हमें पता लग जाएगा। जैसे चावल है, चावल में कंकड़ अलग से दिखाई देते हैं, तो आप उन्हें क्या कर सकते हो, हैंड पिकिंग से अलग कर सकते हो। मतलब simple method, simple physical method लगाओ और उनको अलग कराओ। तो क्या किया मैंने, हैंड पिकिंग मतलब हाथों से अलग कर सकते हैं। दूसरा सीविंग, छान कर अलग कर सकते हैं ना। जैसे कि आप, आपने देखा होगा कई चीज़ ऐसी होती है जिनको छान कर हम अलग करते हैं, ठीक है। जैसे ये देख लो ना, चाय पत्ती है, चाय बना रहे हो, चाय पत्ती है उसमें, आपको पता आपको चाय चाहिए तो आप क्या करोगे, छान दोगे, छान के क्या हो जाएगा, चाय पत्ती अलग हो जाएगी, चाय हमें मिल जाएगी। ऐसे ही कई बार सूजी वगैरह जो होती है उनको छानना पड़ता है, है ना, तो सीविंग मेथड अपनाते हैं। ऐसे ही फिल्ट्रेशन, जैसे कि मिट्टी को हमने पानी में घोला, क्या घुलती है? नहीं, लेकिन सेपरेट कैसे करें, पानी में हाथ डाल के तो निकालेंगे नहीं क्योंकि पानी गंदा होगा, गंदा तो हो ही जाएगा, बट एक होता है ना कि अलग-अलग से सारे पार्टिकल मिल जाए हमें उसके, मिट्टी बिल्कुल अलग हो जाए, पानी अलग हो जाए, तो फिल्ट्रेशन टेक्निक यूज़ करो और उनको छान दो, ठीक है। तो फिल्ट्रेशन में फ़िल्टर करते हैं, फ़िल्टर पेपर लेते हैं, ये फनल ले लेते हैं, यहाँ फ़िल्टर पेपर लगा देते हैं और लगाने के बाद यहाँ से ऊपर से हम पानी वाला, वो मिट्टी वाला जो सोल्यूशन था वो डाल देते हैं। पानी नीचे आ जाता है इस बीकर में और मिट्टी ऊपर रह जाती है। तो फिल्ट्रेशन मेथड यूज़ करते हैं हम। नेक्स्ट आगे बढ़ती हूँ, देखो दिखा रखा है हैंड पिकिंग, चावल से कैसे कंकड़ अलग किए जा रहे हैं, ये देखो सीविंग कैसे छान के अलग किया जा रहा है, ठीक है। अब देखो, पर एक चीज़ और देखो, ये जो टेक्निक है ना, ये किस में लगती है, ये टेक्निक जो है ये सॉलिड और सॉलिड, मतलब चावल और कंकड़ दोनों ही सॉलिड सब्सटेंस है। पहली बात की हमने सॉलिड प्लस सॉलिड की, और कैसे थे, हिट्रोजीनियस, है ना, साफ दिख रहे थे, तो आप उन्हें अलग कर सकते हो, हिट्रोजीनियस है, ठीक है। तो नेक्स्ट ये तो चलो पता चल गया हम किस तरीके से अलग करें। नेक्स्ट मैं बात करूं अगर लिक्विड प्लस लिक्विड हो, मैं यहाँ लिख रही हूँ देखो, मतलब मैंने यहाँ पे लिख दिया लिक्विड प्लस लिक्विड। अब ये लिक्विड जो है और ये लिक्विड दोनों को डिजोल्व करते हैं ना, मतलब पहले डिजोल्व है, जैसे मैं एग्जांपल लेती हूँ, ऑयल एक तरफ और पानी एक तरफ, पानी एच टू ओ, क्या ये दोनों घुलन घुलनशील है? नहीं, तो ये कैसे लिक्विड है? इमिसिबल लिक्विड है, ठीक है भाई, इमिसिबल लिक्विड है, आपस में नहीं घुलते, घुलते तो मिसिबल होते, नहीं घुल रहे तो इमिसिबल है, तो इनको सेपरेट कैसे किया जाए, ठीक है, तो कैसे करते हैं इनको सेपरेट, देखो सेपरेशन किससे करते हैं, सेपरेटिंग फनल से, बताती हूँ। देखो इस टाइप में होती है फनल, इस तरीके से होती है थोड़ी, ये ऐसे ऐसे एक फनल सी होती है, ठीक है, आ, और ऊपर से अपना सोल्यूशन डाल देते हैं ऑयल प्लस वाटर को, यहाँ तक भर जाता है ऑयल प्लस वाटर। धीरे धीरे क्या होता है, जो डेंसर है मतलब वाटर है वो नीचे यहाँ से आने लग जाता है। यहाँ एक आ, मतलब एक ये कह सकते हो आप कि इसे ओपन और इसे क्लोज़ करने के लिए लगा होता है। इसको अगर मैं खोलती हूँ तो ये ओपन हो जाता है, और यहाँ से थोड़े टाइम पहले बंद करके रखते हैं इसे, ताकि क्या हो, जो ये बंद, ये यहाँ पे बंद रहेगा, इससे ऑयल और वाटर को आप भर सकोगे। भरने के बाद क्या होगा, देखो यहाँ बनाती हूँ, क्या होगा, यहाँ तक तो पानी की लेयर आ जाएगी, पानी पानी एकदम नीचे चला जाएगा, और ऑयल की लेयर यहाँ ऊपर आ जाएगी, ठीक है। तो थोड़ी देर बाद जैसे आपको लगेगा ना कि सेपरेट सा हो रहा है, पानी अलग हो रहा है, ऑयल अलग हो रहा है, ठीक है, तो आप क्या करोगे, इसे खोल दोगे। खोलने से क्या होगा, पानी को आप इस बीकर में ले लोगे, जैसे ही पानी आ जाएगा ना यहाँ तक ख़त्म हो जाएगा, ये ये लेयर जो ये लेयर आ जाएगी, तब आप इसे हटा दोगे इस बीकर को, दूसरा बीकर लोगे और इस फिर जो ऑयल था इसके लिए उस बीकर को उसमें निकाल लोगे, ये था, ठीक है। तो ये होती है सेप, इसको बोलते हैं सेपरेटिंग फनल, जो मैंने अभी यूज़ की कि सेपरेट करने के लिए फनल यूज़ किया है, लिक्विड लिक्विड जो कि इमिसिबल है, घुल नहीं रहे हैं, उनको सेपरेट करने के लिए हम उसे यूज़ करते हैं। फिर आती है इसको कहाँ यूज़ करते हैं, अभी बताया ऑयल और वाटर को अलग करने के लिए यूज़ करते हैं। ये बाकी एक्सट्रैक्शन का मेथड है, आप आगे पढ़ लोगे तब बता देंगे आपको। नेक्स्ट आते हैं सेंट्रीफ्यूगेशन मेथड। देखो सेंट्रीफ्यूगेशन मेथड्स के नाम से पता लग रहा है कि एक सेंट्रीफ्यूगल फोर्स इसमें यूज़ होगा। मेन बात ये, चलो ये भी मत देखो आप, ये देखो कि इसमें भी क्या होता है, लिख देती हूँ मैं एक बार, दो लिक्विड होते हैं दोनों, ठीक है, दोनों लिक्विड होते हैं, बट एक ना डेंसर होता है, भारी होता है, ठीक है, एक लाइटर होता है, ठीक है। तो क्या किया जाता है, एकदम से ना हमें लगता है ऐसा है कि अच्छे से घुले हुए हैं, इनको हम सेपरेट नहीं कर सकते। मिल्क है, मैं एग्जांपल ले रही हूँ भाई, मिल्क है, मिल्क में ये मेथड अपनाते हैं। मिल्क में क्या होता है, मिल्क में फैट होता है, मिल्क में प्रोटीन होता है और मिल्क में पानी होता है। तो फैट प्रोटीन को पानी से अलग करना चाहो तो ये सेंट्रीफ्यूगेशन मेथड यूज़ करो, ठीक है। कैसे करते हैं, एक मशीन होती है, उसमें क्या होता है, देखो ये मशीन टाइप में होती है पूरी, इस मशीन में होल होते हैं, एक होल, दो होल, ऐसे होल होते हैं। उस होल में अपने टेस्ट ट्यूब हम डाल देते हैं। ये देखो टेस्ट ट्यूब डाल देती हूँ, छोटी छोटी टेस्ट ट्यूब होती है, बड़े लेवल पे बड़ी हो जाएगी। उस टेस्ट ट्यूब में मिल्क डाल देते हैं, इसमें भी, इसमें भी, इसमें भी मिल्क डाला, इसमें भी मिल्क डाला, ठीक है। और फिर उसके बाद स्विच, ये वायर लगा होता है यहाँ वायर और यहाँ पे स्विच, स्विच ऑन करते ही ये तेज़ी से रोटेट हो जाती है मशीन। इतनी तेज़ी से रोटेट होती है कि दो मिनट में हम जैसे ही इसे बंद करेंगे ना और जैसे ही इस टेस्ट ट्यूब को उठाएंगे, ये टेस्ट ट्यूब मैं यहाँ लिख रही हूँ, जैसे ये टेस्ट ट्यूब मैंने यहाँ उठाई तो इस टेस्ट ट्यूब के अंदर आप क्या देखोगे कि आपके पास यहाँ नीचे तो फैट प्रोटीन जमा हो गया है और पानी यहाँ ऊपर आ गया है। इस पानी को उड़ेल दो, फैट प्रोटीन को अलग कर लो, ठीक है ना। तो फैट प्रोटीन को पानी से अलग करने का तरीका कौन सा, सेंट्रीफ्यूगेशन मेथड। सेंट्रीफ्यूगेशन देख लो, लिख लो, separation of two liquid in a mixture. Mixture में दो लिक्विड को सेपरेट करने का मेथड है। Denser component of a mixture migrate away from the axis. कुछ नहीं है, ये देखो डेंसर अलग हो जाएगा, नीचे बैठ जाएगा, लाइटर वाला है वो ऊपर रह जाएगा, दोनों को हम अलग कर लेंगे, जिसकी ज़रूरत है उसको हम निकाल लेंगे, ठीक है भाई। ये था सेंट्रीफ्यूगेशन मेथड। नेक्स्ट की तरफ आते हैं, ये बहुत इजी मेथड है, सब्लिमेशन। सब्लिमेशन होता क्या है, सबसे पहले तो ये देखो कि एक सब्सटेंस सॉलिड फेस में है, उसे अगर आप हीट करोगे ना, उसे गर्म करोगे तो वो सॉलिड से कौन से फेज में आ जाएगा, गैसियस फेज में आ जाएगा। सॉलिड से सीधे गैस में एक सब्सटेंस आ रहा है तो उसको बोलते हैं हम सब्लिमेशन, ठीक है। तो अगर मान लो आपके पास कुछ ऐसा है जिसमें क्या है कि वो सॉलिड सब्सटेंस है, मतलब वो सब्लिमेशन दे सकता है, लेकिन वो किसी और के साथ मिक्स है, ठीक है। एक तो केसीएल है और एक कपूर पड़ा है इसमें, मान लो कपूर, ठीक है, कपूर, दो चीज़ है। तो केसीएल को कपूर से अलग करना है, क्या करूं मैं, मैं इनको हीट दे दूं। हीट देने से क्या होगा, कपूर जो है ना ये सीधे गैसेस फेज में कन्वर्ट, सीधे उड़ जाएगा, है ना, मतलब ऊपर ढक्कन रख लो ताकि ढक्कन पे जमा हो जाए, ठीक है भाई। मतलब क्या किया मैंने, देखो दे, हाँ देखो दिखा भी रखा है, नेफ्थलीन बॉल्स अंडरगो सब्लिमेशन। ये देखो, देखो इसमें क्या क्या ले रखा है, दिखाती हूँ मैं आपको एक बार।
ये हमने यहाँ पर ट्राइपॉड स्टैंड लिया, दिख रहा होगा ट्राइपॉड स्टैंड पीछे की तरफ होगा एक और, और ये मोमबत्ती लगा दी हीट करने के लिए, हीटिंग इफेक्ट भी दे दिया। ये हमने कंटेनर ले लिया, ठीक है। कंटेनर के अंदर क्या है, एक तो पोटेशियम क्लोराइड मतलब के सी एल का सॉल्यूशन है, और दूसरा किसका सॉल्यूशन है, अमोनियम क्लोराइड, N H four C L का सॉल्यूशन है। कंफ्यूज मत होना, ये N H four C L sublime होता है, मतलब सॉलिड से सीधा गैस स्टेट में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। तो N H four C L के देखो वेपर बनने लग जाएंगे, वेपर बनने लग जाएंगे तो धीरे धीरे ये वेपर इसके ऊपर जाएंगे। ये फनल को उल्टा लटकाया हुआ है, जैसे ऊपर जाएंगे तो फनल को ऊपर कॉटन लगाई हुई है, देखो दिखाती हूँ आपको, ये देखो कॉटन लगाई हुई है ना, यहाँ पे जाके ये कॉटन यहाँ जाके ये इकट्ठे हो जाएंगे, ये इकट्ठे हो जाएंगे। हम्म, ये देखो यहाँ ये वाइट वाइट सा पाउडर जमा हो जाएगा, अलग हो गया N H four C L और के सी एल इसके अंदर रह गया। तो सबलाइम प्रोसेस से दो चीज़ों को हम क्या कर सकते हैं, अलग कर सकते हैं, ठीक है। सॉलिड सीधे गैस स्टेट में चेंज हो जाते हैं। नेक्स्ट है डिस्टिलेशन, जो आपके सिलेबस में वो करा रही हूँ। डिस्टिलेशन प्रोसेस में क्या होता है देखो मैं बताती हूँ कि हमारे पास ये मान लो ये बीकर है, इसमें है शराब, चौंकना मत कि मैडम कैसे एग्जांपल ले रही है। डिस्टिलेशन में शराब मतलब अल्कोहल को पानी से अलग करने का तरीका होता है डिस्टिलेशन। क्यों? क्योंकि देखो आपको पता है ना जो शराब होती है उसमें क्या होता है, अल्कोहल होता है, अल्कोहल प्लस उसमें पानी होता है, ठीक है। अब मुझे प्योर अल्कोहल चाहिए, पानी को अलग करना है, तो देखो डिस्टिलेशन में क्या होता है, इन दोनों के ना बॉइलिंग पॉइंट में डिफरेंस होता है। पानी कितने पे उबलता है, सौ डिग्री पे, और अल्कोहल कितने पे उबलता है, अठहत्तर पे। याद करना पड़ेगा ये। सोचो मैं नीचे से हीट दे दूं, ठीक है, इस तरीके से किया मैंने, हीट दे दिया तो अठहत्तर पे अल्कोहल तो उबल गया, तो उस जैसे ही उबला अलग से कंटेनर में इसको अलग कर लिया, सेपरेट कर लिया, और जो पानी था इतने अठहत्तर पे ये उबलेगा, इतने पानी तो नीचे बैठा रहेगा, तो इसको अलग कर लोगे, पानी अलग रह जाएगा, दो कंपोनेंट डिस्टिलेशन प्रोसेस से सेपरेट हो गए। समझ में आया कुछ कि मतलब डिस्टिलेशन में भी क्या करते हैं हम, दो लिक्विड होते हैं, ये एक लिक्विड प्लस दूसरा लिक्विड, लेकिन इन लिक्विड लिक्विड को में किस चीज़ का डिफरेंस होता है, इनके बॉइलिंग पॉइंट का। बॉईल अलग-अलग टेम्परेचर पे होते हैं, तो अलग टेम्परेचर पे होंगे तो टेम्परेचर नोट करो, ज़्यादा डिफरेंस है टेम्परेचर में तो एक उबलेगा जल्दी, एक उबलेगा देर से, तो जो जल्दी उबल गया उसे अलग से कंटेनर में इकट्ठा कर लो, जो देर से उबल, उबल रहा है वो बैठा रह ही जाएगा उसमें। तो ये था हमारा डिस्टिलेशन प्रोसेस। किस में यूज़ होता बता दिया मैंने आपको, अल्कोहल में यूज़ होता, देखो लिख रखा है, distilled water, gasoline, kerosene oil, paraffin wax, इन सब में यूज़ होता है।
ऐसा करना आज इतना ही कर लेना, ठीक है, ज़्यादा हो जाएगा आप लोगों के लिए। कि देखो सबसे पहले मैंने बताया है सॉलिड प्लस सॉलिड को कैसे अलग करें, हिट्रोजीनियस है, सिंपल तरीके हैं, होमो नहीं है हिट्रो लिया है। ऐसे ही लिक्विड प्लस लिक्विड में इमिसिबल है, घुलनशील नहीं है तो कैसे अलग करें। अगर एक डेंसर है एक लाइटर है तो कैसे अलग करें। अगर दोनों घुलनशील है मतलब डिजोल्व है जैसे अल्कोहल और वाटर है तो कैसे अलग करें, ठीक है। अब आगे हम पढ़ेंगे आ, हमारे पास सॉलिड और लिक्विड को कैसे अलग करें। तो आज के लिए इतना ही काफ़ी है, बाकी कोई डाउट आए तो आप लोग पूछ लेना मुझसे। Okay, thank you very much.